आठ महीने बाद 15 अक्टूबर से खुल रहे हैं थियेटर अब विशेक बच्चर ने कहा ये हफते की सबसे अच्छी खबर है कोरोना की बीच अनलोग 5 की गाइडलेंस बुदुवार को जारी कर दी गई केंदर ने 15 अक्टूबर से सीनेमा होल और मल्टिपलेक्स खोलने की मनजूरी भी दे दी है मल्टिपलेक्स थियेटर और सीनेमा को कोई ख्रमता के 50% सिटिंग कैपिसिटी के साथ खोला जाएगा इसके लिए केंदर एस ओपी जारी करेगी इस खबर के आते बी टाउन सेलेफ्स की खुशी का पार नहीं है सबसे पहले विशेग बच्चे ने ट्विट किये इससे हपते की सबसे अच्छी खबर बताया है 2019 हिंदी फिल्म इंडिश्ट्री के अब तक का सबसे वहतरिन साल रहा इस साल करीब 500 फिल्म में रिलीज हुई थी और सभी ने लगबग 56 क्रोड रुपे का कारोबार किया था इतना ही नहीं बॉक्स ओफिस पर 100 क्रोड रुपे से ज़्यदा कमाई करने वाली से ज़्यदा फिल्मे भी 2019 में आई 2020 की बात करें तो ये साल अभी तक लगबग 800 क्रोड के बॉक्स ओफिस क्लेक्शन पर खड़ा है जो की मार्च के दूसरे सब्ता है तक आएगा इसके बाद लोकडाउन लग गया अब साल के में चार महीने बचे हैं और सिर्फ दो बड़ी फिल्मों की रिलीज की चर्चा है ऐसे में बॉक्स ओफिस को बहुत बड़ा नुक्सान होना यह है ऐसी खबरे जानने के लिए अब हमार चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेर करें कमेंट करो बेल आइकन मिटन दवाना बिल्कुल भी ना बुले ताकि हम आपको ऐसी खबरे देते रहें धन्यवाद